सर आपने मुझे सदन में बोलने का मौका दिया इसका मैं बहुत-बहुत अभारी हूँ धन्यवाद कल प्रधान मंत्री जी ने अपने भाशन में विपक्ष के बारे में बोला था कि विपक्ष अंदोलन की बात कर रहा है मगर जो क्रिशिक आनून है उनके कॉंटेंट के बारे में और उनके इंटेंट के बारे में विपक्ष नहीं बोल रहा है तो मैंने सोचा आज प्रधान मंत्री जी को खुश करें और जो तीन किसान के बिल हैं खेती के बिल हैं उनके कॉंटेंट का और इंटेंट का कि बात करें हाँ बजट पर बोलेंगे बजट पर बोलेंगे आप शानत हो जाएए फिर किसान का मुद्धा भी बजट का मुद्धा है आप उनका आदर कीजिए तो तो बात है कि इन तीनों कानूनों का कौंटेंट और इंटेंट क्या है तो पहले कानून का पहले कानून力 कर दोक्ति कि कोई भी व्यक्ती कि देश में कहीं भी कितना भी आनाज कि सबजी फल खरीद सकता है जितना भी खरीदना चाहता है खरीद सकता है तो अगर अगर खरीदी देश में अनलिमिटेड खरीदी होगी तो मंडी में कौन जाएगा मंडी में कौन जाएगा खरीदेगा तो पहले कानून का कॉंटेंट मंडी को खतम करने का है इसका लक्ष मंडी को खतम करने का है दूसरे कानून का कॉंटेंट क्या है कि बड़े से बड़े उद्योग पती जितना भी अनाज जितना भी फल जितनी भी सबजी स्टॉर करना चाहते हैं हुष्ट खर कर सकते हैं कोई लिमिट नहीं कि जितना भी हाट करना चाहते कर सकते हैं अको दूसरे कानून का कॉंटेंटaterial The Essential Commodities Act को खतम करने का दूसरे कानून का कॉंटेंट जमा खोरी को unlimited तरीक से हिंदुस्तान में चालू करने का अब तीसरा भी कानून है तीसरा कानून का कॉंटेंट जब एक किसान हिंदुस्तान के सबसे बड़े उद्योग पती सामने जाकर अपने अनाज के लिए अपने सब्जी के लिए अपने फल के लिए सही दाम मंगे तो उसे अदालत में नहीं जाने दिया जाएगा तीसरे कानून का कॉंटेन आपको याद होगा सालों पहले फ्रामिली प्लानिंग का एक नारा था आपको याद होगा हम वह मारे दो अब मैं इन्टेंट की बात करता हूँ कानून के इन्टेंट की बात आज क्या हो रहा है जैसे कोरोना दूसरे रूप में आता है वैसे ही ये नारा दूसरे रूप में आया है आज इस देश को चार लोग चलाते हैं हम दो और हमारे दो जैसे उस टाइम उस टाइम नाम सब जानते हैं नाम सब जानते हैं आप बोलो हम दो हमारे दो तो पेले कानून का इंटेंट बताता हूं पेले कानून का इंटेंट वर्तिय हमारे दो दो मित्रों मैं से एक जो सबसे बगा मित्र है उसको पूरे हिंदूस्तान के अनाज फल्ज और सब्जी को भेचने कादिकत ये है पहले पहले कानून का intent नुकसान किसका होगा नुकसान थेलेवानों का होगा नुकसान छोटे भी अपारियों का होगा नुकसान जो लोग मंडी में काम करते हैं लाकों लोग उनका होगा अब चलिए दूसरे कानून की intent की बात करते हैं दूसरे मित्र की मदद करने का है दूसरे मित्र को पूरे देश में अनाज, फल और सब्सक्राइबरेश का मनोपनी ने जारी है आज दूसरा मित्र चालेश प्रतिशा धिन्दुस्तान का अनाज अपने साहिलों में रखता है यह सदन है अगर बजट में रखेगा यह कोई यह सबाब है यह प्रधान संत्री कहते हैं मैं बजट के लिए प्रधान मंत्री कहते हैं ति मैंने ऑप्षन दिया है हाँ आपने ऑप्षन दिया है तीन ऑप्षन दिये हैं पहला ऑप्षन भूख दूसरा ऑप्षन बेरज़गारी तीसरा ऑप्षन आदवत्या यह तीन ऑप्षन आपने दिये हैं अब देखिए मामला क्या है मामला ये है कि हिंदुस्तान का सबसे बड़ा बिजनस सबसे बड़ा वियकार एग्रिकल्चर का है चालिस प्रतिशद अबादी इससे जीती है चालिस लाग करोर रुपे का धंडा है दूसरे कानून का इंटेंट है कि एक व्यक्ति को आप पूरे देश की अनाज की स्टोरिंग की मनौपली दे दो और जब किसान अपने अनाज के लिए सही दाम मांगने जाएगा तो जिसके पास स्टोरिज की मनौपली होगी वो मार्केट में अनाज डालेगा और किसान से कम से कम पैसे में खरीद करेगा कि इस देश की जो रीड की हटी है किसान मजदूर चोटे दुकानदार वियापारी उस रीड की हटी को तोड़ के टुक्डे करके दो मित्रों को दे दू सर आपने माइक बंद कर दिया माइक बंद कर दिया तर आपने सर इस से होगा क्या जब ये कानून लागू होंगे तो जो इस देश के किसान है इस देश के मजदूर है छोटे वियापारी है इनका धंदा बंद हो जाएगा इन में से किसानों की खेत चली जाएगी किसान को सही दाम नहीं मिलेगा छोटे दुकानदारों की दुकान बंद हो जाएगी और सिरफ सिरफ दो लोग हम और हमारे हम दो और हमारे दो इस देश को चलाएंगे हिंदुस्तान का फूड सिक्योरिटी का सिस्कम है वो नश्ट हो जाएगा और पहली बार सालों बाद एक बार फिर पहली बार हिंदुस्तान के लोगों को भूक से मरना पड़ेगा रूरल एकॉनमी नश्ट हो जाएगी और यह देश रोजगार नहीं पैदा कर पाएगा यह नई चीज नहीं है यह आप मत सोचिए कि यह निया अटेम्ट है पहला अटेम्ट है पहला नहीं है यह काम प्रधान मंत्री ने हम दो हमारे दो के लिए पहले नोट बंदी में शुरू किया था पहली चोट नोट बंदी थी आइडिया किया था गरीबों से किसानों से मज़दूरों से उनका पैसा लो बैंक में डालो और हम दो हमारे दो के जेम में डालो स्माल मीडियम सेक्टर को खत्म कर दिया किसानों को बर्बाद कर दिया वहाने ही रוכें फिर गए जी एइस की गपड़ सिंगcare पांच अलग-अलग टैक्स और फिर से उन्हीं बिचारों पर आक्रमन उन्हीं किसानों पर उन्हीं मजदूरों पर उन्हीं व्यापारियों पर आक्रमन फिर करोना आता है करोना के समय मजदूर चिला चिला के कहते हैं हमें बस का टिकेट दे दीजिए हमें ट्रेन का टिकेट दे दीजिए नहीं नहीं तुम्हें नहीं मिलेगा तो प्रमा जरूर होगा जरूर होगा पंचively पतियों को टक्स होगा तो पहले नोट बंदी घ्यास की ठीडर ना के समय उनि चार पंच-दम लोगों को पूरा पूरा कर्जा माग 10 लाग करोर रुपे है जो भी ठाक कर्जा माग मगर हुआ क्या हिंदुस्तान हिंदुस्तान का रोजगार का जो सिस्टम है जो स्मॉल और मीडियम इंडिस्ट्री है वो फातम हो गई आज ये देश रोजगार नहीं पैदा कर सकता है सिद्धी से बात और आज नहीं कल भी ये देश रोजगार नहीं पैदा कर पाएगा क्यूकि आप ने इस देश की रीड की हड़ी तोड़ दी है किसान की मज़दूर की चोटे दुकानदार की, small medium business की रीड के हड़ी तोड़ी मगर ये मत समझे कि ये किसानों का अंदोलन है ये किसानों का अंदोलन नहीं है, आपको बात अभी समझ नहीं आई है ये देश का अंदोलन है और ये किसान सिरफ रास्ता दिखा रहा है किसान अंदेरे में तौर्च दिखा रहा है और एक अवाज से ये पूरा देश उठने वाला है पूरा देश एक अवाज से हम दो, हमारे दो के खिलाफ उठने जा रहा है और ये याद रखिये, मैं कह रहा हूँ लिख के ले लीजिए आप सोचते हो कि हिंदुस्तान के किसान को, मजदूर को, छोटे दुकानदार को अपने पैसे से, अपने धन से परे कर सकते हो ये आप सोचते हो आप ये सोचते हो आप लिख के ले लो मुझसे किसान एक इंच पीछे नहीं हटने वाला है किसान आपको हटा देगा मजदूर आपको हटा देगा छोटा दुकानदार आपको हटा देगा मगर वो पीछे एक इंच नहीं हटने वाला आपको कानून वापिस लेना ही पड़ेगा अब बात करते हैं बजट की जब बजेट पर बातचीत करने का की बात उठी थी प्रेजिडेंट्स अड्रेस पे बात करने की बात उठी थी तो हमने कहा था विपक्ष ने कहा था हमें किसानों के आदर करने के लिए किसानों के सब्जेक्ट पे अकेला बोलने दीजिए एक साथ हम सम मिलके किसानों के मुद्धे पर बोलेंगे स्पीकर सर ने सरकार से पूछा और सरकार ने कहा नहीं किसानों के मुद्धे पर चर्चा नहीं होगी बजट पर होगी और प्रेसिडेंट अड्रेस पर होगी अलग चर्चा किसान के मुद्दे पर नहीं हो सकती तो प्रोटेस में मैं कह ते रहा हूँ मैं बज़ेट पे आज यहां टिपनी नहीं करने वाला हूँ मैं आज सिर्थ किसान के मुद्दे पर बोलूँगा और उसके बाद मैं अपना मूट चुप कर दूँगा अंत्मे मैं कहना चाहता हूं कि जो 200 किसान शहीद हुए उनकी इन लोगों ने उनको इन लोगों ने श्रदानजली नहीं दी मैं सब सांसदों से कहना चाहता हूं मैं अपने बाशन के बाद दो मिनट शहीदों के लिए मौन रहूंगा आप मेरे साथ खरे हो जाएए धन्यवाद